बेलूगा वेल एक ऐसी मचली है जो कि इंसानों से भी बात कर सकती है और ये सफेद रंकी मचली बहुत ही क्यूट होती है डॉल्फिन की तरह ये भी इंसानों के साथ बहुत फ्रेंडली होती है लेकिन इस मचली का सिर हमेशा फूला हुआ ही रहता है लेकिन क्यों आई ये ज दोस्तों बेलूगा वेल बागी मचलियों के मुकाबले काफी इंटेलिजेंट हूती है… जितना ये दिखने में खूब्सूरत होती है… उतनी ही समढ़़ भी होती है… लेकिन इनके सिर का ये फूल हुआ भाग इनका दिमाग नहीं होता… बलके इनके सिर का ये हिस्सा फैट से बना होता है जो पानी में तेरते समय हिलता रहता है पर ये इनके क्या काम आता है दरसल दोस्तों बेलूगा वेल इस हिस्से का इस्तमाल तेरते समय दिशा का पता लगाने के लिए करती है और इसकी वज़े से ये काफी तेज आवाज भी निकाल सकती है और इस आवाज के जरीए ये इंसानों से बात करने की कोशिश भी करती है वैसे आपको डॉल्फिन और बेलूगा वेल में से कौन अच्छा लगता है कमेंट करके जरूर बताना